हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपेंद्र है। स्वागत है मेरे ऑनलाइन पाठशाला एग्जाम SUPER SUNDAY में। आज के सेशन में हम लोग पढ़ेंगे पूर्वोत्तर राज्य मिजोरम के बारे में। इसके पहले वाले सेशन हमने मणिपुर के बारे में पढ़ा था, ठीक है। इसके पिछले वाले सेशन में हम अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड के बारे में पढ़ा था, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपकी मिजोरम है, पूर्वोत्तर राज्य का एक ये स्टेट है, ठीक है। अगर हम जब पूर्वोत्तर स्टेट के बारे में पढ़ते हैं, पूर्वोत्तर राज्यों के बारे में पढ़ते हैं, अगर हम घड़ी की दिशा में पढ़ें, ठीक है, ये आपका एक मैप है। अगर हम घड़ी की दिशा में पढ़ें तो सबसे पहले हम अरुणाचल प्रदेश पढ़ेंगे, इसके बाद नागालैंड पढ़ेंगे, मणिपुर पढ़ेंगे, मिजोरम पढ़ेंगे, त्रिपुरा पढ़ेंगे, मेघालय पढ़ेंगे, इसके बाद हम असम पढ़ेंगे, इसके बाद हम सिक्किम पढ़ेंगे, ठीक है। तो इससे क्या है कि एक सीक्वेंसिंग ऑर्डर बना रहता है और दिमाग में भी हमारे ड्रा रहता है, ठीक है। तो मिजोरम के बारे में आज पढ़ते हैं। देखिए मिजोरम ये आपकी स्थिति है। मिजोरम एक तरफ म्यांमार की तरफ, म्यांमार से अपनी बाउंड्री साझा करता है, दूसरी तरफ बांग्लादेश के साथ बाउंड्री साझा करता है, और दक्षिण में भी ये म्यांमार के साथ बाउंड्री साझा करता है, अर्थात ये पूरब और दक्षिण में म्यांमार के साथ बाउंड्री साझा करता है, इसके बाद ये पश्चिम में बांग्लादेश के साथ बाउंड्री साझा करता है। तो हम कह सकते हैं कि मिजोरम की जो अवस्थिति है पूर्वोत्तर राज्यों के अपेक्षा मिजोरम एक संवेदनशील राज्य माना जाता है, ठीक है। अब मिजोरम के बारे में कि मिजोरम को, मिजोरम का क्या मतलब होता है, ठीक है, ये मिजोरम है, ठीक है। मिजोरम का मतलब मिजो प्लस राम, अर्थात मिजो का मतलब होता है स्थानीय लोग, राम के मतलब होता है जगह, ठीक है। तो मिजोरम का मतलब होता है स्थानीय लोगों की जगह, अर्थात मिजो लोगों की जगह, ठीक है। अब मिजोरम के बारे में पढ़ते हैं, बात आई है मिजोरम के बारे में, तो इसके बारे में कुछ जानते हैं, ठीक है। जो मिजोरम क्षेत्र है, पूर्वोत्तर राज्य का जो स्टेट है, अठारह सौ इक्यानवे में ब्रिटिश राज का जब ये क्षेत्र बना तो इसको ब्रिटिश ब्रिटिश राज ने इसको दो भागों में डिवाइड कर दिया। जो मिजोरम का उत्तर का क्षेत्र है, जिसे हम लुसाई पर्वतीय क्षेत्र कहते हैं, इसको असम का पार्ट बना दिया, ठीक है। ये असम है, ये असम है, असम का पार्ट बना दिया और इसको दो भागों में डिवाइड कर दिया था, ठीक है। और जो ये दक्षिण का पार्ट है इसको बांग्लादेश अर्थात बंगाल में इंक्लूड कर दिया था, बंगाल में जोड़ दिया। जो बांग्लादेश था पहले, आज़ादी के पहले, ये पूरा बांग्लादेश अर्थात पूर्वी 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 पाकिस्तान या बांग्लादेश और वेस्ट बंगाल दोनों एक पार्ट हुआ करते हैं, जिसको हम बंगाल के नाम से जानते थे, ठीक है। आज़ादी के बाद इसको बंगाल को दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है। जो आपका ये बांग्लादेश है, इसको पहले पूर्वी पाकिस्तान कहते थे, ये पाकिस्तान का पार्ट हुआ करता था, और जो ये आपका वेस्ट बंगाल है ये इंडिया का पार्ट हुआ करता था, ठीक है। तो अठारह सौ इक्यानवे में इसको दो भागों में डिवाइड कर दिया ब्रिटिश सरकार ने। इसको उत्तर का जो लुसाई पर्वतीय क्षेत्र है आसाम का पार्ट बना दिया, इसके बाद इसका दक्षिण का पार्ट बांग्लादेश में मिला दिया। इसके बाद अठारह सौ सत्तानवे में ब्रिटिश सरकार ने फिर से इसका एकीकरण कर दिया और इस पूरे क्षेत्र को लुसाई जिला के रूप में असम का एक पार्ट बना दिया, ठीक है, असम का एक संवैधानिक पार्ट बना दिया। इसके बाद सन उन्नीस सौ बहत्तर में जब पूर्वोत्तर राज्य का, पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर राज्य का गठन हुआ था, पूर्वोत्तर क्षेत्र का गठन हुआ था, तो मिजोरम को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। उन्नीस सौ बहत्तर में मिजोरम को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। इसके बाद 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को, 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को मिजोरम के जो एक पार्टी है जिसे जो पहले अलगाववादी संगठन हुआ करती थी, जो प्रेजेंट टाइम में जिसकी सरकार है उसका नाम है एमएनएफ। क्या नाम है? एमएनएफ, mizo national front. ये पहले एक अलगाववादी पार्टी, अलगाववादी संगठन था। इसके साथ एक ऐतिहासिक समझौता हुआ 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को। इस ऐतिहासिक समझौते के तहत मिजोरम को एक स्वायत्त क्षेत्र, पूर्ण राज्य बना दिया। ठीक है, इस प्रकार मिजोरम की स्थापना हुई। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, अठारह सौ इक्यानवे में मिजोरम को ये ब्रिटिश सरकार का भाग बना और मिजोरम को दो भागों में डिवाइड कर दिया गया। उत्तर का लुसाई पर्वतीय क्षेत्र असम का पार्ट और दक्षिण का पार्ट बांग्लादेश के, अर्थात बांग्लादेश के साथ ये बंगाल के साथ मिला दिया गया। बांग्लादेश को पहले किस नाम से जानते थे? बंगाल के नाम से जानते थे। बंगाल को उन्नीस सौ सैंतालीस में दो भागों में डिवाइड कर दिया। पूर्व के क्षेत्र को पूर्वी पाकिस्तान कहा गया और इधर के वेस्ट पश्चिमी वेस्ट के क्षेत्र को वेस्ट बंगाल कहा गया है। ठीक है, और ये पूर्वी पाकिस्तान है, उन्नीस सौ इंडो पाकिस्तान वार 1972 में इसको पूर्वी पाकिस्तान नाम दिया गया है। ठीक है, तो अब इसकी स्थिति देखते हैं। मिजोरम आपका जो पूर्वी क्षेत्र है वो म्यांमार के साथ बाउंड्री साझा करता है और पश्चिमी क्षेत्र आपका बांग्लादेश के साथ बाउंड्री साझा करता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मिजोरम एक संवेदनशील एरिया है। ठीक है, लुसाई हिल्स, लुसाई हिल्स जब भारत आज़ाद हुआ था तो ये लुसाई हिल्स के रूप में इसकी अवस्थिति दर्ज थी। ठीक है, और उन्नीस सौ बहत्तर में इसको असम से निकाल करके मिजोरम के रूप में केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, बना दिया गया। बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को इसको मिजोरम को भारत का एक पूर्ण राज्य बना दिया गया। ठीक है, भाषा यहाँ की, ठीक है, मिजोरम की भाषा देखते हैं तो जो मिजोरम की भाषा है मिजो भाषा, इसकी कोई लिपि नहीं है। ठीक है, इसकी कोई लिपि नहीं है। यहाँ पर ईसाइयों का अत्यधिक प्रचार होने के कारण मिजो लोगों ने रोमन लिपि को अपना लिया था और अपनी जो भाषा है वो मिजो भाषा के साथ साथ इंग्लिश भाषा को भी अपना लिया था। इस प्रकार यहाँ पर ईसाई बहुल राज है और यहाँ की जो आपकी शिक्षा की दर है वो केरल के बाद सबसे ज़्यादा है। यहाँ पर अट्ठासी दशमलव आठ प्रतिशत शिक्षा की दर है, केरल के बाद सबसे ज़्यादा शिक्षा की दर है। अर्थात यहाँ पर पढ़ने लिखने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है। ठीक है, भाषा कौन सी यहाँ पर? रोमन लिपि है। जनसंख्या कौन सी है? ईसाई बहुल्य जनसंख्या है। ठीक है, और एजुकेशन रेट कितना है? एजुकेशन रेट कितना है? अट्ठासी दशमलव आठ। किसके बाद? केरल के बाद। केरल का पहले है, इसके बाद दूसरा आपका मिजोरम है। ठीक है, यहाँ के प्रमुख त्योहार, यहाँ के प्रमुख त्योहार है चापचार, चापचार कुट, मिमीकुट, और थलफवांगकुट। कौन से त्यौहार हैं? चापचारकुट, मिमीकुट, थलफवांगकुट, ये मिजोरम के प्रमुख त्यौहार हैं, ठीक है। अब ये जो मिजोरम क्षेत्र है ये अनुसूचित पिछड़ा क्षेत्र है, ठीक है। मिजोरम जो है अनुसूचित पिछड़ा क्षेत्र है, इसको उद्योग उद्योग विहीन क्षेत्र के रूप में वर्गीकृत वर्गीकृत किया गया है, अर्थात यहाँ पर उद्योग नहीं लगाए जा सकते हैं, ठीक है। मिजोरम जो इसकी अवस्थिति है ये अत्यंत पिछड़ा क्षेत्र है और इसको उद्योग विहीन क्षेत्र के रूप में वर्गीकृत किया सरकार ने, ठीक है। और जब देश आज़ाद हुआ था इसके बाद मिजोरम में, मिजोरम के साथ साथ विभिन्न, मैंने आपको बताया भी कि जो मिजोरम के अलावा अन्य जो स्टेट है सभी में अलगाववादी संगठन हुआ करते थे जो अपनी भाषा संस्कृति की सुरक्षा के लिए भारत से विद्रोह कर रहे थे। उसी समय जो अपना मिजोरम है उसमें एक जो देखिए मिजोरम में कि जो अलगाववाद की जड़ है उसके दो कारण हैं। पहले अलगाववाद की जड़ के दो कारण हैं, पहली थी प्राकृतिक, दूसरी थी मानव निर्मित। प्राकृतिक कारकों में से पहले हम पढ़ते हैं मानव निर्मित कारकों के बारे में कि अलगाववाद की जड़ क्या है। मानव निर्मित कारकों में क्या है, उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ साठ में असम भाषा विधेयक पारित हुआ, ठीक है। उन्नीस सौ साठ में जब असम भाषा विधेयक पारित हुआ, असम भाषा विधेयक उन्नीस सौ साठ में जब यह पारित हुआ तो असम के साथ जितने गैर असम भाषी लोग रहते थे, जैसे वो मिजोरम के मिजो लोग हों, मणिपुर के मणिपुर लोग हों, या मैती लोन या आपकी मिताई जनजाति के लोग हों, नागालैंड में नागा जनजाति के लोग हों, अरुणाचल प्रदेश में चाहे ये आपातानी लोग के लोग हों, चाहे वो ताई लोग हों, या विभिन्न प्रकार के जो गैर असम भाषी लोग हैं, उनकी संस्कृत और भाषा की सुरक्षा के लिए ये अपने आप को विद्रोह करने लगे, असम भाषा विधेयक का विद्रोह करने लगे। ये आपका हो गया मानव निर्मित। दूसरा है प्राकृतिक निर्मित। अब आप सोच रहे होंगे कि प्राकृतिक निर्मित, प्राकृतिक निर्मित अलगाववाद की जड़ क्या हो सकते थे, ठीक है। तो मिजोरम जो उन्नीस सौ साठ में था, मिजोरम में बांस की अत्यधिक खेती होती, बांस बहुत भारी मात्रा में पैदा होते हैं, ठीक है। तो पचास साल बाद बांस के फूल आए, बांसों में फूल आए। अब आप सोच रहे होंगे वो फूल क्या कारण हो सकते हैं अलगाववाद की जड़ के, तो पढ़ते हैं, देखते हैं। जब फूल आए तो पूरे जो मिजोरम क्षेत्र में चूहों की भरमार हो गई, अर्थात जो बांस के फूल हैं वो चूहों का प्रिय खाद्य पदार्थ था, चूहों की एक लंबी फौज इकट्ठा हो गई, ठीक है। और जब लंबी फौज इकट्ठा हो गई और ये जो बांस के फूल हैं ये चूहों की प्रजनन शक्ति को बढ़ा देते हैं, अर्थात चूहे बहुत संख्या में पे पैदा होने लगे। और मिजोरम देखिए एक पर्वतीय क्षेत्र है, यहाँ साल भर में एक ही बार खेती होती है और जो अन्न पैदा होता है, जो अनाज पैदा होता है, इसको मिजो लोग या वहाँ के जो निवासी लोग हैं बहुत जतन के साथ रखते हैं पूरे साल भर के लिए। जब चूहों की फौज इकट्ठा होने हो गई और मिजोरम में, और इसके बाद जब बांस के फूल चले गए तो वो जो चूहे हैं वो बस्तियों तक माइग्रेट कर गए और वहाँ का जो अन्न, जो खाद्यान्न है उनको खाने लगे, जिससे मिजोरम के लोगों के अंदर खाद्य संकट उत्पन्न हो गया। तो इन्होंने वहाँ की पूर्व जो पूर्ववर्ती सरकार है वहाँ से मिजोरम के लोगों ने वहाँ से उन्होंने सहायता मांगी तो कि चूहों का कारण हमारा खाद्यान्न खराब हो गया या ख़त्म हो गया, हमको खाद्यान्न चाहिए। तो असम सरकार ने उस समय इसमें विशेष ध्यान नहीं दिया था। इस वजह से उन्होंने वहाँ पर 1960 में एक अकाल की स्थिति उत्पन्न हो गई है। उस अकाल की स्थिति के निरीक्षण करने के लिए मिजोरम में एमएनएफ, पहले जो mizo national front था, mizo national famine front बोलते थे, ठीक है, mizo national famine front. इस mizo national famine front ने 1960 के अकाल को सर्वेक्षण करने के लिए भारत सरकार ने जब इसको नामित किया तो इसने वहां की स्थिति को देखा और देखने के बाद असम सरकार को अवगत कराया, लेकिन असम सरकार ने फिर भी ध्यान नहीं दिया। तो वहां के स्थानीय लोगों ने मरने की अपेक्षा बंदूक उठा ली, अर्थात मरने की अपेक्षा मारने पर उतारू हो गए। उन्होंने पूरे मिजोरम में विद्रोह की स्थिति उत्पन्न कर दी और इस विद्रोह का जो अगुआ था वो मिजो फेमाइन फ्रंट था, जो सर्वेक्षण कर रहा था, mizo national famine front, जिसके जो अध्यक्ष थे लाल डेंगा थे। क्या नाम था? लाल डेंगा। लाल डेंगा के नेतृत्व में mizo national famine front ने एक विद्रोह कर दिया, ठीक है। अब ये विद्रोह मिजोरम को स्वायत्त करने के साथ साथ स्वायत्त करने के साथ साथ मिजोरम को एक अलग राष्ट्र का दर्जा, अलग राष्ट्र के रूप में ये सपना देखने लगे एम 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 एन एफ अर्थात लाल डेंगा, ठीक है। तो लाल डेंगा ने उन्नीस सौ छाछठ में, उन्नीस सौ छाछठ में एक फरवरी उन्नीस सौ छाछठ में ऑपरेशन जेरिचो लॉन्च किया। कौन सा operation? Operation Jericho. Operation Jericho. इस जेरिचो का ऑपरेशन का मतलब ये होता है कि जो ये सिलचर सड़क है असम से, असम के सिलचर सड़क जो आपकी ये लुसाई हिल्स या इम्फाल को जोड़ती है, इस इम्फाल की सड़क को काट देना है या सिलचर सड़क को काट देना है और पूरे मिजोरम को आज़ाद करा देना है, ठीक है। उस समय जो एम एम एन एफ को उन्नीस सौ छाछठ में पूरी पाकिस्तान से हथियार सप्लाई हो रही थी, दूसरी तरफ आपकी चाइना से हथियार की सप्लाई हो रही थी, ठीक है। तो इस ऑपरेशन जेरिचो में सिलचर सड़क को काट दिया और पूरे इम्फाल उसमें aizawl पर कब्जा कर लिया। aizawl पर कब्जा करने के बाद इनको एक स्वायत्त राष्ट्र अपने आप को घोषित कर दिया। लेकिन उसी समय असम राइफल्स भी आगे बढ़ रही थी इस ऑपरेशन को रोकने के लिए, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाई है। तो भारत सरकार ने यहाँ पर एयरफोर्स डिप्लॉय किया, ठीक है। एयरफोर्स डिप्लॉय करने के बाद एयरफोर्स ने मिजो लोगों के ऊपर, एमएनएफ के ऊपर बमबारी किया। अर्थात भारत सरकार ने अपने ही लोगों पर बमबारी किया। ये भारत सरकार की पहली ज्ञात बमबारी है जो अपने नागरिकों के खिलाफ थी, नागरिक सिटीजन के खिलाफ थी, ठीक है। तो यहाँ पर भारत सरकार ने जब बमबारी किया, इसके बाद बमबारी करने के बाद एक ऑपरेशन चलाया, ग्रुपिंग, ग्रुपिंग पॉलिसी। क्या चलाया? Grouping policy. भारी मात्रा में ग्रुपिंग पॉलिसी चलाई। इस ग्रुपिंग पॉलिसी से पूरा जितना भी अलगाववादी संगठन था वो पूरा नष्ट हो गया। इसके बाद वहां के लोगों ने मुख्य धारा में आने की अपील की। इसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में पूर्वोत्तर राज्य गठन, पूर्वोत्तर क्षेत्र राज्य गठन स्टार्ट हुआ और मिजोरम को यूटी का दर्जा प्रदान किया गया। इसके बाद mizo national front के साथ एक ऐतिहासिक समझौता हुआ जिसके तहत उन्नीस सौ सत्तासी में बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को मिजोरम को एक अलग राज्य घोषित किया गया। ठीक है, मिजोरम को अलग राज्य घोषित करने के बाद इसके जो पहले मुख्यमंत्री थे वो लाल डेंगा थे। कौन थे? लाल डेंगा। किस पार्टी के थे? MNF, mizo national front. ठीक है, mizo national front. इसके बाद कांग्रेस की सरकार आई, लेकिन अभी पिछले साल चुनाव हुए थे मिजोरम में, तो फिर से एमएनएफ की सरकार आई, mizo national front की सरकार आई। इसके जो मुख्यमंत्री है जोरामथंगा हैं। कौन से हैं? जोरामथंगा, जोरामथंगा हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज के सेशन में हमने क्या पढ़ा है एक बार देखते हैं। मिजोरम, मिजोरम का पूरा नाम क्या है, फुल फॉर्म क्या है या अर्थ क्या है? मिजो स्थानीय लोगों की जमीन, मिजोरम स्थानीय लोगों की जमीन। ठीक है, मिजोरम के अठारह सौ इक्यानवे ब्रिटिश सरकार ने दो भागों में डिवाइड कर दिया था। उत्तर का क्षेत्र लुसाई क्षेत्र, पर्वतीय क्षेत्र आपका असम को दे दिया गया था और दक्षिण का आपका बंगाल के साथ मिला दिया गया था। लेकिन अठारह सौ संतानवे फिर से इसका एकीकरण किया गया और इस पूरे क्षेत्र को Lushai hills, Lushai district hills के रूप में इसका दर्जा दिया गया और इस पूरे क्षेत्र को असम के साथ जोड़ दिया गया। ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर में इसको यूटी का दर्जा मिला। उन्नीस सौ सत्तासी में एमएनएम के साथ समझौते के तहत इसको एक राज्य का दर्जा मिला। ठीक है, इसके बाद यहाँ की जो भाषा है वो आपकी भाषा अंग्रेजी भाषा है, ईसाई बहुल्य क्षेत्र है। ठीक है, और यहाँ पर जो एजुकेशन रेट है, शिक्षा दर है, वो केरल के बाद सबसे ज़्यादा है, अर्थात अट्ठासी दशमलव आठ प्रतिशत है यहाँ पर शिक्षा रेट। ठीक है, प्रमुख त्यौहार हमने पढ़ा चापचार, मिमीकुट और थलफवांगकुट, ये एक कृषि से संबंधित त्यौहार हैं। ठीक है, इसके बाद ये किस क्षेत्र के रूप में दर्ज है? अनुसूचित क्षेत्र, पिछड़ा क्षेत्र के रूप में दर्ज है, उद्योग विहीन क्षेत्र के रूप में दर्ज है। और यहाँ पर अलगाववाद की जड़, उन्नीस सौ साठ में अलगाववाद की जो जड़ हुई थी, इसके दो कारण है। पहला आपका प्राकृतिक, प्राकृतिक में क्या है? प्राकृतिक में चूहे हो गए। ठीक है, इसके बाद मानव निर्मित में असम भाषा विधेयक, असम भाषा विधेयक उन्नीस सौ साठ जो पारित हुआ था, इसकी वजह से यहाँ पर गैर असमी भाषी क्षेत्र, क्षेत्र के लोगों के अंदर अपनी संस्कृति को रक्षा करने के लिए एक विद्रोह की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, तो वो अलगाववाद की जड़ बाद में मानी गई है, ये मानव निर्मित हो गया। ठीक है, अब मैं एक बात बताना भूल गया, जो प्राकृतिक कारण थे, चूहों कारण जो अकाल पड़ा था, उसको मिजोरम में मौतम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मौतम। ये देखिए मौतम, मौतम। ये मौतम अभी तक मिजोरम में तीन बार आए हैं, ठीक है। पहला मौतम कब आया था? 1911 में, जब ब्रिटिश की सरकार थी, ठीक है। दूसरा मौतम कब आया था? 1960 में, जब इंडियन सरकार थी, और उसी समय यहाँ पर विद्रोह हो गया, ठीक है, विद्रोह हुआ। दूसरी सरकार थी, दूसरी तीसरा मौतम कब आया था? 2008 में। 2008 में आया था, तब मिजोरम एक अपना स्वतंत्र राज्य बन चुका था और आत्मनिर्भर राज्य बन चुका था। उसने मौतम का एक डट तरीके से मुकाबला किया, जिससे खाद्यान्न की स्थिति उत्पन्न नहीं हो पाई है, ठीक है। ये आ, हमने पूरा पढ़ा है, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे त्रिपुरा, मेघालय, असम, सिक्किम। हमने अभी तक पूर्वोत्तर भारत के चार स्टेट पढ़ा है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है। हमने चार स्टेट पढ़ा है। इसके बाद पढ़ेंगे हम त्रिपुरा, मेघालय और सिक्किम, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए गुड नाइट।